इलाज है या नहीं है? इलाज तो अभी तक सर्दी जुखाम का भी नहीं है. सर्दी जुखाम की भी कोई वैक्सीन नहीं है. क्या हम उसे डरते हैं? नहीं डरते हैं. क्यों? क्योंकि जादा लोग नहीं मरते हैं. तो सबसे बेले एक death rate calculate करते हैं कि exactly कितना है कितने test हुए? 40,000,000 test हुए उसमें से 2,000,000 लोगों को हुआ तो near about average कितनी आई? 5% अगर यही हमने 4 करोड test करे होते तो कितने detect हो गए होते अबता? 20,000,000 हो जाते हैं 40,000,000 करे होते हैं, तो कितने हो जाते हैं? 2,000,000 हो जाते हैं तो टोटल अगर कर लिये होते हमने test 130,000,000 का तो कितना नमबर निकल करके आ जाता? नियर बॉट 5,000,000 इसका मतलब 5,000,000 लोगों को या तो आज की रेट में है या हो चुका है और एक और मज़े की बात यह है, कि करोना में ऐसा नहीं है कि जिसको भी होता है उन सब के सिम्टम्स आते हैं 80% से जादा जो cases होते हैं, वो असिम्टोमाटिक होते हैं उन में कोई symptoms नहीं आते हैं यानि अगर मुझे हो गया है और मैं ठीक भी हो गया हूँ तो मुझे पता तक नहीं है। तब मुझे पता लगेगा अगर मैं अपने टेस्स कराऊँगा जिसको एंटीबोडी टेस्स मोलते हैं और मेरी बॉडी में एंटीबोडी मिलेगी। तब मैं कह सकता हूँ कि हाँ मेरको था और वो ठीक हो गया है तो अभी अगर हम बेसिक सी कैलकुलेशन करें तो पांच करोन निकल करके आ रहा है नंबर उसमें से डेथ किती हुई है 5800 तो 5 करोण में से 5800 डेथ हुई है पहले तो इसको calculation को उमको ठीक करना है डेथ को under report करने का कोई तरीका नहीं है बलकि over report किया जा सकता है over report कैसे for example आपकी body में test हुआ आपकी body में मिला coronavirus लेकिन आपके अंदर पहले ही बहुत सारी problems चली रही थी तब भी आपकी किष्णा किसी वज़े से death होने ही वाली थी पर क्योंकि ये corona आया आपकी body में इस वज़े से आपकी death होगी तो ये trigger कर गया तो ये जो 5800 का number है ये इससे कम तो हो सकता है इससे ज़ादा होने के chances बहुत काम है बट एक बार को मान लेते हैं कि तो कितनी percentage निकल गर के आई पांच करोण में से अगर 5800 deaths हुई है तो क्या percentage निकल गर के आई नियर अबाउट 0.01% ये उससे बहुत कम है जितनी deaths हमारे यहां पे होती है road accident की वज़े से हर साल की अगर हम एक calculation देखें तो डेज़ डाग से ज़ादा death हो जाती है इंडिया में road accidents की वज़े से हर चार मिनिट में एक death होती है road accident की वज़े से और अगर अभी आप देखो कि सड़कों पर एक बहुत ही funny चीज नजर आ रही है two wheeler पर जा रहे है mask चमने लगाए हुए है कभी भी नोट करना इस चीज को हेलमेट नहीं पहने हो है हेलमेट बहुत कम लोगों ने पहने हो है इससे हमको क्या समझ जा रहा है क्या यह समझदारी यह बिवकुफी है क्योंकि हेलमेट ना लगानी की वज़े से उनके मरने के चांसे उससे बहुत ज़्यादा है जितना कि कोरोना से मरने के उनके chances है तो यह डर है जो चारो तरफ फेल रहा है और media डर को और बढ़ाता चला जा रहा है और क्योंकि सही information किसी की पास में नहीं है या सही calculation किसी के पास में नहींहीं है यह जो अभी हम कर रहे हैं इसको mathematical modeling बोलते हैं यानि एक data को देख करके एक modeling करी जाए और फिर समझा जाए कि actual में जो सही data है वो क्या है यह नहीं कि लिमिटेड़ डेटा के बेस में कोई भी conclusion ड्राउ कर लें और उसके बेस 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 पर डरते रहें तो अगर इसका death rate 0.01% है तो हम सब इतना डर क्यो रहे है क्या कुछ और है जिससे हम को डरना चाहिए जिससे हम नहीं डर रहे है जिसके बारे में कोई बात नहीं कर रहा है जो इससे लाग गुना जादा बहानक है मतलब कोरोना से लाग गुना जादा खतरना कुछ है जिससे हम नहीं डर रहे हैं और इससे हम डर रहे हैं वो क्या है जिससे हमको डरना चाहिए unemployment अभी पीछे कुछ आर्टिकल जाये थे नियूस पेपर में जहां पे एक figure आई थे निकल करके I'm not too sure यह figure कितनी सही है कितनी नहीं है जहां पे आया था कि 13 करोण लोग unemployed हो गए इस figure से हमको डरना चाहिए 13 करोण लोग unemployed होने का मतलब हम समझते है कि इसका मतलब क्या है इसका मतलब यह है अगर economy point of view से देखोगे कि यह जो 13 करोण लोग है यह अपने जो खर्चे है वो अब बहुत ही limit में कर देंगे जिस बंदे की नौकरी चली गई है क्या वो जाकर के market में नए एक अपड़े खरीदेगा क्या अपने बच्चों को ले खिलोने खरीदेगा travel and tourism तो भूली जाओ ऐसी और हजारो industries है जिनकी धजिया उड़ जाएगी क्योंकि demand कम हो जाएगी overall economy के लेवई बे जब demand कम होगी तो क्या करना पड़ेगा इन brands को, इन companies को क्या करना पड़ेगा इन manufacturers को क्या करना पड़ेगा अपनी supply को कम करना पड़ेगा जितनी उन्होंने सप्लाई कम करी अनिम्प्लाइमेंट और बढ़ गया कि आज जो नंबर 13 करोड है वो बढ़ गर रके कितना हो गया 20 करोड यानि यह पूरा का पूरा लूप बन जाएगा इस लूप को बोलते हैं रिसेशन जो ग्लोबली ओलरीडी रिसेशन आ चुका है और अगर यही रिसेशन और डीप होता चला जाए तो उसको बोलते हैं डिप्रेशन जहां से एक एक एकोनोमी को भार आने में 5-10 साल लगते है तो एकोनोमी का पहले ही बुरा हल था प्लस इस कोरोना के वैसे और बुरा हाल हो गया है प्लस जो रहा सहा हमारा जो अपना डर है वो सिचुएशन को और खराब करता चला जा रहा है और इस डर को हर कोई बढ़ा रहा है कोई भी कम करने का काम नहीं कर रहा है एक्चुल में अगर आप मेरे स्टैंपॉट से देखो कि तो डरने की कोई जरुवत ही नहीं है वो कि जो डेथ रेट है वो बहुत ही कम है तो हम डर क्यो रहे है सोचो बस इसलिए कि डेथ नहीं होनी चाहिए अगर यही हमारा अबजेक्टिव है कि डेथ नहीं होनी चाहिए मतलब हम कहते हैं कि कि किसी की डेथ नहीं होनी चाहिए तो फिर तो लॉक्डाउन पर्मनेंट हो जाना चाहिए सबकों पर निकलना ही निचे है क्योंकि सीधा सीधा डेड़ लाग डेथ बचेंगी डेड़ लाग लोग जो हर साल एक्सिडेंट में मरते हैं उनको बचा सकते हैं ना उनकी लाइब बच जाएगी पर्मनेंट कर दो लॉकडाउन को कैसा है आइडिया यह बिल्कुल ऐसा है जैसे मैंने एक आदमी के कहानी सुनी थी उसके घर में एक चूहा कुज गया तो उस चूहे को उसने पकड़ने की बड़ी कोशिश करी लेकिन उस चूहे को नहीं पकड़ पाया तो एंड में उसने क्या क्या घर पे आग लगा दी उसके बाद भी चूहा तो बच करके निगल गया घर चला गया घर जल गया यही हालत है इसकी कोरोना की इस डर को उमको खत्म करना पड़ेगा तब जा करके इस प्रॉब्लम का एक्चुल में सोलुशन निकलेगा जो रियल प्रॉब्लम है और रियल प्रॉब्लम कोरोना नहीं है रियल प्रॉब्लम क्या है हमारी जो एकॉनमी है रियल प्रॉब्लम क्या है अनिम्प्लॉइमेंट तो इस वीडियो की थुरू मैं अपनी एक हमबल रिकमेंडेशन देना चाहूँगा Government of India को जो भी लोग एक particular position पे हैं उन लोगों को कि हमको test करने कम करने है test बढ़ाने नहीं है अभी हम गलती क्या कर रहे है test बढ़ाते चले जा रहे हैं जिसकी वज़े से cases बढ़ते चले जा रहे हैं जिसकी वज़े से डर बढ़ता चला जा रहा है कि जो critical cases है बस उनी का test करो क्योंकि उनी को hospital में एड्मिट करने की जरू होता है तो उनी का test होना चीए ना जो वैसे ही ठीक हो रहे हैं अपने आप ही ठीक हो रहे हैं इनको minor symptoms है और उनको खुद ही ठीक हो रहे हैं उनका test करने की क्या ज़रूत है उससे तो panic और बढ़ेगा और test कर भी दिया तो हम करने क्या वाले हैं उनको क्या hospital में एड्मिट करने वाले हैं नहीं घर पे quarantine करने वाले हैं अभी जो quarantine वाला फंडाए ये भी जब बेश छोटा होता है तब तो काम करता है जब करोड़ों में हो जाता है तब काम नहीं करता है मैं अगर एक्जामपल से समझाने की कोशिश करू जो मेरी thought processes को imagine करो एक एक एसी situation है कि हमें घर में है और चारों तरुस से बाल आई हुए और ये जो घर है हमारा वो ऐसा है इसको imagine करो जहां पर हजारों दर्वाजे है तो हम क्या करें इसमें से एक दर्वाजे को पकड़ ले और उसी को पक्का करते चले जाए ये है क्वारें और बाकी के हजारों खुले पड़े है एक को हम पक्का करते चले जा रहे है क्योंकि यहां से पानी अंदर नहीं आना च तो यानि कि अगर हमको सबकाटेस करना है तो कितने साल लगेंगे 36 साल तो जब इमको दिख रहा है साफसाफ कि हम सबकाटेस करी नहीं सकते तोम टेस्ट क्यों बठाते चले जा रहे हैं है या 트ू सबकाटेस करो और सब मेय से सब को देख करके सब को quarantine कर दो यह बिल्कुल ऐसा हुआ कि वो जो घर है जिसकी मैंने भी बात करी या तो उसको हर तरह से secure करो कि अगर उसके हजार दर्वाजे हैं तो एक को बंद मत करो सारे बंद कर दो तब आप कह सकते हो कि यह पानी अंदर नहीं आएगा कि हमने 130 करोड लोग का टेस्स कर लिया है उसमें से केसिस निकल गए है 6 करोड और 6 करोड को हमने quarantine कर दिया है अब यह आगे नहीं फैलेगा अब 6 करोड से 10 करोड पर नहीं जाएगा बट हमने टेस्स नहीं करें 40 लाग जिसमें से केसिस आए government की तरफ से हमको सिर्फ यह information चाहिए कि भाईया अभी कितने beds occupied है आपके state में और अभी कितने और आपने arrangement कर रखा है और कितने और कर सकते हो अब वो beds चाहे किसी hospital में हो चाहे किसी hotel में हो और plus यह information क्यों नहीं जारी लोगों के पास में अगर यह नहीं गई तो problem solve नहीं होने वाली economy के लेवल पर confidence खत्म हो चुका है reality को उमको पहले समझना होगा अभी problem क्या हो रही है हम कह रहे है कि construction activities allowed है government को क्या लग रहा है allowed बोल करके सारी problem solve हो जाएगी allowed तो हो गई बट मेरे जो friends है जो construction industry में है वो बता रहे हैं कि labor ही नहीं है labor सारी अपने गाउं चली गई है तो अब कौन construction करेगा वहाँ पर अब यह labor चली तो गई है इसको वापिस कैसे बुलाओगे media में अगर रोज यह दिखेगा कि cases बढ़ रहे cases बढ़ रहें, cases बढ़ रहें वापिस आएंगे वो लोग एक से लाख नहीं आएंगे तो उनको media में क्या दिखना चाहिए news में क्या दिखना चाहिए कि अभी problems all हो रही है तो लोगों के अंदर का डर निकलना चाहिए यानि जो भी मैंने अभी तक कहा अगर मैं उसको sum up करूँ तो वो क्या है practically अगर pointers में solution देखा जाए number one most important test दीरे-दीरे हमको कम करने हैं बढ़ाने नहीं है दिन के एक लाग test हो रहे हैं मैं यह नहीं एक दम से 10,000 कर दो एक लाग के 90,000 कर दो at least बढ़ाओ मत समझ गए एक लाग के डेज़ लाग test मत करो दिन के दो लाग मत करो क्योंकि तब भी 36 साल लगेंगे पूरा गरने में अगर आपने स्पीड डबल भी कर दी तब भी 18 साल लगेंगे 18 साल तक तो पता नहीं यह बिमारी कहा होगी किसी को यार तक नहीं होगा तो करना क्या है गवर्मेंट को अगर थोड़ा सा सेंसिबली चले कि टेस्को धीरे धीरे कम करते चले जाओ यानि एक लाग से नभ्य हजार कर दो फिर कुछ दिन बाद असी हजार कर दो फिर सतर हजार कर दो इसकी वेज़े से क्या होगा मीडिया में केसिस कम होते हुए दिखेंगे अख़वारों में केसिस कम होते हुए दिखेंगे हर जगे पर जहां पर अभी आ रहा है कि अभी तक की सबसे बड़ी फिगर आज तक के सबसे ज़ादा केसिस वो सब धीर धीरे कम हो जाएगे कम मीडिया में पैनिक फैलेगा कम पैनिक फैलेगा लोगों में धीरे धीरे लोग भार निकलना शुरू होंगे जो अभी need of the hour है धीरे धीरे लोग भार निकलेंगे धीरे धीरे दिमांड बढ़ेगी धीरे धीरे लोगों में confidence आएगा दीरे-दीरे लोग जो गाओं चले गए हैं वो वापिस आएंगे actual में काम शुरू होगा on paper नहीं की काम शुरू हो गया है actual में लोगों का काम शुरू होगा लोगों का काम शुरू होगा economy शुरू होगी बिल्कुल ऐसा है जैसे दो महीने के लिए आप किसी गाड़ी को बंद करके कहीं पर रख दोगे राज में तो क्या होगा बैटरी डाउन हो जाएगी उसको क्या करना पड़ेगा उसको धक्का मारना पड़ेगा तो अब इस डर को खत्म करने का टाइम आ गया है अब हम सब को मिल करके दिमाग यह लगाना है यह नहीं कि डर को कैसे बढ़ाएं बलकि दिमाग यह लगाना है कि डर को कैसे कम करें या खत्म करें और लोग के कॉन्फिडेंस को कैसे वापिस से लेकर गया है